अजमेर के आदर्श नगर थाना इलाके में कल पुलिस ने अवैद शराब तसकरों के खिलाफ कार्यवाही करते हुए अलग-अलग स्थानों से दो अवैद शराब कारोबारियों को गिरफतार किया है। जबकि एक आरोपी फरार हो गया, जिसकी तलाश की जा रही है, आदर्श नगर थाना पुलिस के एसाई भूरी सिंग के अनुसार पहला मामला पालरा गाव का है, जहां से राजेंदर नाम के आरोपी को अवैद हंग्रेजी शराब के साथ गिरफतार किया गया। वही दूसरा मामला भी पालरा इलाके का ही है, जहां इंडस्ट्रियल एरिया में अवैद शराब का कारोबार करने वाले शेर सिंग को बड़ी मात्रा में अवैद हंग्रेजी शराब के साथ गिरफतार किया गया है। जबकि आदर्श नगर थाना इलाके के ही धूंड ही गाव में सद्धीक नाम के आरोपी के घर दबिश दी गई और वहां से बड़ी मात्रा में अवैद हंग्रेजी शराब बरामद हुई, लेकिन आरोपी फरार होने में काम्याब हो गया, इन तीनों ही मामलों में पुलिस मुकदमा दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है, बही फरार आरोपी की भी तलाश की जा रही है। आपके जब्त किये गए, प्रगर्ण दर्ज कर अनुसंदान किया रहा है, आरोपी को आज दिनांग को निया एलेम पेस किया गया है, दूसरा मामला कमलेश कुमार कांस्ट हेटगानी, मैं जाबते के कल दिनांग को तोराने गस्त तिल्ला मिली थी, जिस पर उसने गस्त के दोरान पालरा रिको एरिया से मुल्जिम सेर सिंग निवासी कमलाई को गरपतार किया था, जिसको आज ने एलेम पेस किया गया है, पूर में भी इसके खिलाब दारु का एक प्रकंड दर्ज कर दिनांग को गराम अटूंडी में, मेरे द्वारा, जापते द्वारा, दोराने गस्त इलागा, मुख्विर द्वारा सूचना दी गई कि सब्दीक सनो प्रहमान नाम का अव्यक्ति है, जो अटूंडी गाम में अवैद सराब का विक्रे करता है, जिस पर जो उसके मकान के पास, मकान पर दवीश दी गई, जो म पास में रगी सराब को जब्त किया जाकर प्रगंड दर्ज किया गया है, अनुसंदान जारी है, उसके 36 पार्टर बरामद हुए थे, अंग्री जी सराब, बूरी सिंगे ऐसा ही खाना आधर सनगे रज़ाए,